तो फाइनली इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि Bihar Polytechnic 2022 में फर्स्ट राउंड में कितने रैंक वाले छात्रों को कॉलेज मिला है। जी हाँ दोस्तों, जो भी छात्रों ने काउंसलिंग किया था उन सभी में फर्स्ट राउंड में कितने रैंक वाले छात्रों को कॉलेज मिल गया है और जिसको फर्स्ट राउंड में कॉलेज नहीं मिला है वे अब क्या करेंगे। ऐसा बहुत से छात्रों ने कमेंट किया कि सर फर्स्ट राउंड में कॉलेज नहीं मिला है तो आप क्या करें कि सेकेंड राउंड में कॉलेज मिल जाए, क्या फिर से काउंसलिंग करना पड़ेगा। तरह तरह के सवाल पूछे जा रहे हैं छात्रों को द्वारा। तो पूरा डिटेल में हम आपको बताने जा रहे हैं कि फर्स्ट राउंड में कितने रैंक तक कॉलेज मिल गया है और जिसको कॉलेज नहीं मिला है फर्स्ट राउंड में वे अब क्या करें कि उसे सेकेंड राउंड में उसका कॉलेज मिल जाए। तो पूरा डिटेल में इस वीडियो को देखिएगा। इससे पहले बता दूं, अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं की हो तो फटाफट से कर लीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि ऐसे वीडियो आपको हमेशा मिलती रहे। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले आपको क्लियर कर दे फर्स्ट राउंड में कितने रैंक वाले छात्रों को कॉलेज मिला है। ये डाउट बहुत से छात्रों ने पूछा है, तो पहले इसे ही क्लियर कर देते हैं कि फर्स्ट राउंड में कितने रैंक वाले छात्रों को कॉलेज मिल गया है। दोस्तों सबसे पहले आपको बता दें, जैसा कि मैंने काउंसलिंग से पहले भी बताया था कि आपको कि जब आप काउंसलिंग कीजिएगा तो जितने भी कॉलेज बिहार में हैं, मतलब चवालीस कॉलेज है जिसमें लड़का के लिए आपको बयालीस कॉलेज है, दो आपको महिला पॉलिटेक्निक है मतलब वुमेन पॉलिटेक्निक दो है जिसमें से बयालीस कॉलेज आपको लड़का के लिए है। तो लड़का के लिए जितने भी कॉलेज हैं उन सभी का अगर आपने चौवालीस चॉइस फिलिंग कर दिया है, बयालीसों कॉलेज का चॉइस फिलिंग अगर आपने किया है, हर ब्रांच में आपने चॉइस फिलिंग डाला है, सिविल, इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, जितने भी ब्रांच है सभी को अगर आपने चॉइस फिलिंग कर दिया है तो उन छात्रों का फर्स्ट राउंड में कितने रैंक वालों को कॉलेज मिला है। तो मैं आपको डायरेक्ट में क्लियर कर दूं कि जो भी छात्रों का रैंक जो कैटेगरी से हैं, बीसी या ईबीसी कैटेगरी से आते हैं, उन सभी का अगर यूआर रैंक यूआर रैंक दस हज़ार तक था, दस हज़ार तक जितने भी छात्रों का रैंक था, बीसी ईबीसी कैटेगरी में से जो भी छात्र आते हैं और उसका यूआर रैंक दस हज़ार तक था, उन सभी को कॉलेज मिल गया है। कोई ना कोई दूसरा ब्रांच मिल गया है। जिन्होंने जितने भी कॉलेज है बिहार में सभी का चॉइस फिलिंग किया था, उन सभी का लगभग दस हज़ार तक रैंक था, उन सभी को कॉलेज मिल गया है। तो फाइनली आपको क्लियर हो गया होगा कि फर्स्ट राउंड में दस हज़ार तक जितने भी छात्रों का रैंक था तो उसे फर्स्ट राउंड में उसे कॉलेज मिल गया है। अब बात कर लेते हैं कि सिविल कितने रैंक पर मिला है और इलेक्ट्रिकल कितने रैंक पर मिला है। सिविल जिसे मिला है सिविल ब्रांच जो भी छात्रों को, तो उनका मैं बता दूं कि जो भी छात्रों को सिविल ब्रांच मिला है जो यूआर कैटेगरी से है, उसे अगर यूआर कैटेगरी में तीन हज़ार तक रैंक था, तीन हज़ार तक सिविल ब्रांच उन सभी छात्रों को मिला है जिसका यूआर कैटेगरी में यूआर रैंक तीन हज़ार था, उन सभी को सिविल मिल गया है। और वहीं बीसी ईबीसी की बात करें तो बीसी ईबीसी में जो भी छात्र आते हैं उन सभी के लिए बात करें तो बीसी और ईबीसी की बात करें तो ईबीसी और बीसी में जो भी छात्रों का रैंक चार हज़ार से पाँच हज़ार तक था, चार हज़ार से पाँच हज़ार तक। ये मैं अप्रोक्स बताने जा रहा हूँ क्योंकि फाइनली कट ऑफ ये नहीं है, मैंने जैसा देखा है जैसे छात्रों को वैसे मैं बताने जा रहा हूँ, लगभग मैं बताने जा रहा हूँ कि चार हज़ार से पाँच हज़ार तक जो भी छात्रों का रैंक था उन सभी को you are rank, जो category B C E B C से आते हैं उन सभी का अगर you are rank चार हज़ार से पाँच हज़ार तक था उन सभी को सिविल ब्रांच फर्स्ट राउंड में मिल गया है। तो फाइनली आपको क्लियर हो गया कि बी सी ई बी सी में जो भी छात्रों ने काउंसलिंग किया था you are rank चार हज़ार से पाँच हज़ार था उन सभी को सिविल ब्रांच मिल गया है। चाहे कोई भी कॉलेज मिला हो लेकिन सिविल ब्रांच मिला है, चाहे लो क्वालिटी का कॉलेज हो या पूरा हाई क्वालिटी का, लेकिन लो क्वालिटी का लगभग मैं बताने जा रहा हूँ क्योंकि सबको अगर हाई कॉलेज हाई क्वालिटी का कॉलेज बताएँ तो वो कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा हाई गया है। इसलिए मैं जो एवरेज कॉलेज है उन सभी का कट ऑफ मैं बताने जा रहा हूँ कि जो भी छात्रों का सिविल ब्रांच मिला है, ई बी सी और बी सी कैटेगरी से आते हैं, उन सभी का चार हज़ार से पाँच हज़ार you are rank था, उन सभी को मिल गया है। तो फाइनली क्लियर हो गया होगा। अब बात कर लेते हैं कि मैकेनिकल, मैकेनिकल ब्रांच कितने रैंक वाले छात्रों को मिला है इस बार फर्स्ट राउंड में। मैकेनिकल ब्रांच लगभग बताने जा रहा हूँ कि मैकेनिकल ब्रांच कितने रैंक वालों को मिला है। तो जो भी छात्र बीसी और ईबीसी से आते हैं, जो भी छात्र बीसी और ईबीसी से आते हैं उन सभी का रैंक सात हज़ार तक था। जो भी छात्रों का रैंक you are rank सात हज़ार तक था उन सभी को मैकेनिकल ब्रांच फर्स्ट राउंड में मिल गया। मैकेनिकल ब्रांच फर्स्ट राउंड में मिल गया जो भी छात्रों का कैटे-, जो कैटेगरी बीसी और ईबीसी से आते हैं और you are rank जिसका सात हज़ार था उन सभी को कॉलेज मिल गया है। तो फाइनली दोस्तों अब बात कर लेते हैं इलेक्ट्रिकल ब्रांच के लिए। तो इलेक्ट्रिकल ब्रांच उन सभी छात्रों को मिला है जिसका रैंक आपको बता दें you are category में जिसका रैंक चार हज़ार तक था, चार हज़ार तक था जिसका रैंक, उन सभी को सरकारी कॉलेज इलेक्ट्रिकल ब्रांच मिल गया। चार हज़ार से पैंतालीस सौ तक, पैंतालीस सौ तक, चार हज़ार से पैंतालीस सौ तक था जिसका you are category में रैंक, उन सभी को इलेक्ट्रिकल ब्रांच मिल गया आसानी के साथ। और वहीं बात करें तो जो भी छात्र ईबीसी और बीसी से आते हैं उन सभी को अब बात करें तो बीसी और ईबीसी के जो भी कैटेगरी के स्टूडेंट हैं जिसका you are rank छः हज़ार तक था, छः हज़ार तक था जो कैटेगरी से आते हैं और रैंक उसका छः हज़ार तक था, उन सभी को फर्स्ट राउंड में इलेक्ट्रिकल ब्रांच मिल गया है। तो फाइनली आपको पूरा क्लियर हो गया होगा कि किन छात्रों को कॉलेज मिला है। तो पूरा अप्रोक्स मैं बता दूं कि जो भी छात्र बीसी और ईबीसी से आते हैं, जो भी छात्र बीसी और ईबीसी से आते हैं और जिसका रैंक दस हज़ार तक था, दस हज़ार तक था जो भी छात्रों का रैंक, उन सभी को सरकारी कॉलेज में एडमिशन हो गया है। ये कोई भी ब्रांच मिला है, इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, कोई भी ब्रांच है, लेकिन सरकारी कॉलेज मिल गया है। और फाइनली अब बात कर लेते हैं कि जो भी छात्रों को फर्स्ट राउंड में कॉलेज नहीं मिला है उसे अब क्या करना है, क्योंकि बहुत से छात्रों को कॉलेज नहीं मिला है, इसलिए मैं ये बताने जा रहा हूँ कि जो भी छात्रों को कॉलेज नहीं मिला है वो आप क्या करेंगे। तो दोस्तों जो भी छात्रों को कॉलेज नहीं मिला है वो अब कुछ नहीं करेंगे, बस अट्ठाईस तारीख तक, अट्ठाईस तारीख तक आपको धैर्य रखना है। अट्ठाईस तारीख को आपका सेकेंड राउंड का आपको allotment letter जारी होने जा रहा है। सेकेंड राउंड का allotment letter आपको अट्ठाईस सितंबर को जारी होने जा रहा है। अट्ठाईस सितंबर को आपको जारी होने जा रहा है सेकेंड राउंड का allotment letter. तो अट्ठाईस तारीख तक आप इंतज़ार करेंगे, अट्ठाईस तारीख को आपका नाम ज़रूर आ जाएगा। अगर आपका रैंक बीस हज़ार तक है, बीस हज़ार तक जो भी छात्रों का रैंक है वो ध्यान रखेंगे, उनका रैंक अगर बीस हज़ार तक है तो अट्ठाईस तारीख को फाइनली उसका नाम आ जाएगा गवर्नमेंट कॉलेज की लिस्ट में। तो फाइनली आपको पूरा क्लियर हो गया होगा। इसके अलावा अगर आपके मन में कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसे वीडियो आपको हमेशा मिलती रहे। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।